कि शुपर भबच्चो हमारा टॉपिक चल रहा है इंटीर ऑफ दार्थ प्रत्वी के आंतिक संदश्टा कल के वीडियो में हमने आपको डारेक्ट सोर्सिस और इंडारेक्ट सोर्सिस के बारे मताया है कि कौन-कौन से प्रतक्ष और एक प्रतक्ष प्रणमान हैं जिनके अज हम डिसकस कर रहे हैं अर्थकुएक और सिसमेस वेवस अर्थकुएक जब आता है भुकम जब आता है उससे कहां कैसी वेवस लिखनती है कौन-कौन सी वेवस लिखनती है सबसे पहले बात करेंगे मीनिंग ओफ अर्थकुएक कोई मोमेंट होगा उससे अर्थ वाइबरेट करेगी उससे अर्थकुएक कहते हैं वाइबरेशन जस्ट वाइबरेट करना हिलना नहीं जैसे फीवर में हमें हमारे शेरी कापता है तो ऐसी अर्थ सर्फेस कापती है जिसको हम अर्थकुएक कहते है इन अदर वर्ड्स सदर्ल रिलीज ऑफ एनर्जी डू टू टेक्टोनिक अक्टिविटी इस कॉल अर्थकुएक जब वेप्स निकलेगी तो कोई नकोई एनर्जी निकलेगी रिलीज होगी और उससे अर्थकुएक आएगा अर्थकुएक जो आता है वो मुमेंट्स वो प्लेट्स जो हमारे मीचे प्लेट्स हैं जितने हमारे कॉडिनेंस पोश्चन्स पगरा हैं इनके चारों लिकुड फॉर्म हैं तो इनमें तो ज़्य दर मॉमेंट्स होता रहता हैं इस एफय कहें है रईसंग अम्मस बॉम मैंघ्मा जब वालन-मुकी फर्ता उससे भी आठी हलती यह उससे भी और ऐकाता है folding and falting अंदर folding and falting में होता है plates एक दूसरे से तकड़ाती है side में आती है एक दूसरे को अपर जाती है उससे भी होता है और welcoming eruptions इन काड़नों से mostly earthquake आता है जब भी earthquake आता है तो तीन तरह की waves निकलती है P, S और N पी फ्रैम्री वेब्स, एस सेकंडरी वेब्स और एल लॉंग यार सर्फिस वेब्स पी वेब्स बहुत पास्ट होती है, सबस्यादर तेख चलती है और सॉलिड लेक्विड गैस तीनों से पास हो जाती है इसलिए पता लगता है कि प्रफिक अंटिरियर में, सॉलिड भी है, लिक्विड भी और गैस बहुती है सेकंड़् जो एस वेब्स होती है, वो इससे कम चलती है, सुईर इससे कम होती है टांस्वर्पर वेब्स को कहती है उसको यह खाली जो सिकंडरी वेवस है यह खाली सॉलिड से पास हो पांडी है और लेक्विड में ख़ता मुझाती है इसकी फीचर से थर्ड वेवस है एल वेवस जिसको हम लॉंग यह सर्फेस वेवस ही कहते हैं काफी सबसे धीमी चलती है यह तीनों से पास हो सकती है solid liquid और gas से और यह सीधा its moves on the art surface सबसे बड़ी खासित इसकी है सीधा art surface पर आती है इसलिए सबसे ज़्यादा नुफसान जो destruction करती है जो हमारे art के ओपर जो भी हमारा settlement रा कुछ भी है उनको destroy करती है सबसे ज़्यादा यही करती है कि यह directly surface पर आती है तो इस बारे में आज आप discuss करेंगे इसके notes बनाएंगे और इस video को share करेंगे ज़न्यवाद